हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। अगर आपने पहली बार विजिट किया है जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ में बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट कर लेना। उसी के साथ साथ फ्री Stock Market Classes इस चैनल को भी चाहो तो फॉलो कर सकते हो, सब्सक्राइब कर सकते हो। यहाँ पर भी बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट करके रख लेना। इस चैनल का लिंक आपको ऊपर आई बटन पे या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। उसी के साथ साथ आज के दिन के जितने भी इंपॉर्टेंट वीडियोस थे सभी के लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए हैं, आप चाहो तो इनको भी कवर कर सकते हो। तो चले दोस्तों फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो दोस्तों अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। एंड दोस्तों जैसे कि आप लोगों को पता ही है कि अभी ज़्यादा टाइम यहाँ पे बिल्कुल भी नहीं बचा है किस चीज़ के लिए, बजट के लिए। एंड जब भी बजट नज़दीक आता है ढेरों सारे जितने भी खबर मतलब रहेंगे ना, हर एक सेक्टर से रिलेटेड बजट में कोई ना कोई बात रहती है, तो बहुत सारी खबरों की बारिश आप लोगों को होते हुए देखने को मिलेगी। बट एक पॉइंट हमेशा याद रखना, जितनी भी खबर आएंगी वो सारे के सारे रिपोर्ट बेस रहेंगी, क्योंकि ओरिजिनल खबर तो आप लोगों को फर्स्ट फेब को यहाँ पे जो निर्मला सीतारमन जी है तभी जो बातें वो सामने रखेगी, तभी पता चलेगा कि कितना सच और कितना झूठ करके। बट उसके पहले दोस्तों मार्केट तो आपको पता ही है, एडवांस चीज़ें यहाँ पे पहले से ही हम लोग को वो रिएक्ट करते हुए देखने को यहाँ पे मिल जाता है। एंड ऐसे बहुत सारे खबरें आज के दिन भी आए हैं, एक और अलग से टाइप से वीडियो भी यहाँ पे आ जाएगा। बट फिलहाल इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं दोस्तों RAILWAY STOCK से रिलेटेड। यस, इस वक्त का जो मतलब बजट है ना दोस्तों, वो मतलब पूरा बजट एक साइड पे एंड RAILWAY से रिलेटेड जो मतलब बातें होने वाली है वो दूसरे साइड पे, बहुत ज़्यादा उम्मीद बाजार लेकर चल रहा है। क्यों ऐसा? क्योंकि जिस प्रकार के रिपोर्ट के जरिए खबरें सामने आ रही है, ये तो मतलब अगर सच हुआ तो डेफिनेटली RAILWAY STOCKS के लिए कई सालों तक आने वाले टाइम के लिए बहुत ही अच्छा खासा परफॉर्मेंस आपको देखने को मिल सकता है। क्योंकि अल्टीमेटली क्या है कि RAILWAY को अगर बड़ा करना है, राइट, तो पैसा लगेगा एंड RAILWAY का अगर बजट बढ़ जाता है तो इससे बड़ा धमाका कुछ हो ही नहीं सकता। तो इसीलिए दोस्तों एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि बहुत बड़ा धमाका इस बजट में RAILWAY सेक्टर से रिलेटेड हम लोग को देखने को मिल सकता है। अगेन कहना चाहूँगा ये उम्मीद है, अभी होगा नहीं होगा वो तो एक तारीख को ही पता चलेगा। अगर ऐसा कुछ भी नहीं हुआ ना तो RAILWAY STOCK जितने भागे ना उतने आपको गिरते हुए भी देखने को मिल सकते हैं। पर जिस प्रकार से हम लोग को सोर्स के, के जरिए खबरें आते हुए देखने को मिल रही है, माइट भी इसके होने के चांसेस बहुत ज़्यादा रहेंगे। अभी अलग-अलग खबरें आ रही है, जैसे कि अगर हम लोग बात करें सबसे पहले वंदे भारत ट्रेन, आपको पता ही है बहुत ही ज़बरदस्त पॉपुलर होती हुई देखने को मिली। तो स्लीपिंग कोचेस वाली वंदे भारत ट्रेन यहाँ पे लॉन्च होने वाले और कितने 110, यस 110 वंदे भारत ट्रेन आप लोगों को फर्स्ट फेब के दिन निर्मला सीतारमन जी जब RAILWAY बजट भी यहाँ पे अनाउंस करेंगी तब आपको शायद से मतलब जब वो RAILWAY बजट की बात करेंगे ना तो इन पॉइंट्स के ऊपर फोकस रखा जाएगा। 110 रेल मतलब वंदे भारत स्लीपिंग कोचेस के साथ यहाँ पे देने की बात है यहाँ पे चल रही है। अ, दिल्ली से स्टार्ट होंगी, जो कि साउथ इंडिया तक हम लोग को जाते हुए देखने को मिलेगी। मतलब पूरे भारत में ही हम लोग को इसका विस्तार देखने को मिलेगा एंड थोड़ा स्पीड भी इनका बहुत अच्छा खासा रहेगा, जिसके चलते कम टाइम में ज़्यादा डिस्टेंस कवर कर सके। सो एक बहुत बड़ी उम्मीद की किरण फिलहाल तो हम लोग को जनरेट होते हुए देखने को यहाँ पे मिल रही है। नेक्स्ट अगर हम लोग यहाँ पे बात करेंगे दोस्तों तो रेलवे स्टेशन, यस, प्लेटफॉर्म्स की बात करें तो 50 से ज़्यादा रेलवे स्टेशन प्लेटफॉर्म्स हम लोग को क्या होते हुए देखने को मिलने वाला है, उनका बहुत बड़ा काया पलट, मतलब रीडेवलपमेंट होते हुए देखने को मिलने वाला है। ये रेलवे रीडेवलपमेंट मतलब क्या है, ये इंफ्रास्ट्रक्चर का काम है। तो आप अंदाज़ा लगा सकते हो कि बहुत खर्च का काम होता है दोस्तों ये। एंड अल्टीमेटली सरकार खर्चा करेगी मतलब क्या, उन्हीं के खुद के कंपनीज के पॉकेट में पैसा जाएगा। सो ये पॉइंट आपको पता होना चाहिए। एंड ये वैसे भी कई टाइम से हम लोग को ये खबरें सुनने को देखने को मिल रही है। अभी फर्स्ट वेब को ये भी देखना पड़ेगा कि क्या निर्मला सीतारमन जी इससे रिलेटेड कोई बात रखती है या नहीं। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करेंगे दोस्तों तो किस चीज़ के बारे में, यस, इलेक्ट्रिफिकेशन की बात करें, मतलब कोल के ऊपर आपको पता है रेलवे चलती हुई देखने को मिल रही है। तो बताया जा रहा है कि अभी इलेक्ट्रिसिटी के ऊपर ही जो ऊपर की तारें रहती है ना, राइट, सो उसी के बदौलत रेलवे को चलाने की कोशिश यहाँ पे की जाएंगी, राइट। कोल का ज़्यादा इस्तेमाल यहाँ पे नहीं होगा। एंड बाद में इलेक्ट्रिसिटी आपको पता ही है कि ग्रीन एनर्जी की ओर हम लोग को ट्रांसफ़र होते हुए देखने को यहाँ पे मिलेगी। मतलब ओवरऑल अगर हम लोग यहाँ पे बात करें ग्रीन मोबिलिटी की बात उन्होंने यहाँ पे रखने की कोशिश यहाँ पे की है। नो डाउट ये बातें इतनी ईजिली नहीं होने वाली, बट इसके लिए बहुत साल लगेंगे, बट शुरुआत तो आप लोगों को ज़ीरो से ही करनी पड़ती है। तो इसलिए इस चीज़ का भी ऐलान आपको इस बजट में माइट भी देखने को यहाँ पे मिल सकता है। एंड सरकार ने इसके पहले भी, सरकार ने तो बोलना नहीं चाहिए, रिपोर्ट के जरिए खबरें सामने आई थी कि 2025 तक की ये बात बोली जा रही है कि जितने भी रेलवेज है ना उसका इलेक्ट्रिफिकेशन किया जाएगा। तो बहुत बड़ा ये चैलेंज है, मतलब अभी 2022 भी खत्म, मतलब 23, 24, 25, मतलब हार्डली 3 साल के अंदर इतना बड़ा टारगेट रखना, फुलफिल करना बहुत मुश्किल हो सकता है। टारगेट रखने में कोई बड़ी बात नहीं है, राइट। तो ये एक पॉइंट हम लोग को देखना लायक यहाँ पे रहने वाला है। देन दोस्तों आपको पता ही है दुनिया इंटरनेट से कनेक्ट हो चुकी है, तो रेलवे स्टेशन भी इंटरनेट से कनेक्ट यहाँ पे होंगे, वाईफाई से यहाँ पे कनेक्ट होंगे। सो ये जितने भी स्टेशन है उनमें ये सारी सुविधाएं आप लोगों को आने वाले समय में देखने को यहाँ पे मिलने वाली है। ये भी पॉइंट आपको बजट में देखने को यहाँ पे मिल सकता है। देन अगर हम लोग यहाँ पे बात करेंगे दोस्तों ऑपरेटिंग रेशो, रेलवे का भी जो ऑपरेटिंग रेशो है उसको 97% के करीब मेंटेन रखने की बातें यहाँ पे चल रही है। तो ये भी जब भी निर्मला सीतारमन जी फर्स्ट वेब को ये बातें बोलेंगी दोस्तों, ये मैं पॉइंट आपको एडवांस में बता के रख रहा हूँ, इसको नोट करके रख लेना, राइट, वरना हम लोग भूल जाते हैं। मार्केट इसी चीज़ को यहाँ पे क्या करता है, नोट करके रखते हैं। एंड जब निर्मला सीतारमन जी बजट से रिलेटेड, मतलब रेलवे बजट से रिलेटेड बातें सामने रखेंगी, जैसे वो मतलब कागज़ पलटती है और मैम बोलेंगी, तो तभी हम लोगों ने क्या करना होता है, पूरा बाजार इनके ऊपर फोकस रखेगा। अरे वंदे भारत से रिलेटेड उन्होंने क्या बोला, ऑपरेटिंग रेशो के बारे में क्या बोला, इलेक्ट्रिफिकेशन के बारे में क्या बोला, राइट, रीडेवलपमेंट के बारे में क्या बोला, ये ये सारी चीज़ें फिलहाल हमको रिपोर्ट के जरिए आते हुए देखने को मिल रही है। रिपोर्ट के जरिए आना मतलब क्या, इतना बड़ा डिपार्टमेंट रहता है, कोई ना कोई ऑफिशियल के ज़रिए हम लोग को एक खबरें मिल जाती है, राइट, जो कि पब्लिक डोमेन में अवेलेबल है, राइट। तो ये पॉइंट भी आपको पता होना चाहिए। देन अगर हम लोग बात करें तो RAILWAY का विस्तार करना है, विस्तार करना है मतलब एक जगह से दूसरे जगह पे जाना है, तो ऑब्वियसली RAILWAY हवा में थोड़ी ना चलती है या फिर पानी पे चलती है, ना तो रोड पे चलती है, तो ट्रैक्स लगाने पड़ेंगे। एंड डेली बेसिस के ऊपर कितना ट्रैक लगाते हैं, पाँच किलोमीटर का ट्रैक लगाने का काम होता है डेली बेसिस के ऊपर। इसको डबल से ट्रिपल करने की बात हो रही है। चलो ट्रिपल तो छोड़ दो, डबल भी अगर ऐलान कर दिया तो भी बहुत बड़ी बात है, दस किलोमीटर की बात हो रही है। तो ये भी एक पॉइंट है, बजट के दिन हम लोगों ने ज़रूर इसको फोकस में रखना है, क्योंकि ऐसे बहुत सारे कंपनीज है जो कि इन्हीं से रिलेटेड काम करती है, राइट, RAILWAY ट्रैक से रिलेटेड। तो ये पॉइंट आपको सभी लोगों को यहाँ पे पता होना चाहिए। देन अगर हम लोग बात करें कनेक्टिविटी, अभी एक शहर से दूसरे शहर जाना है, एक जगह से दूसरे शहर मतलब जगह जाना है, बीच में पानी आता है कि नहीं कभी-कभी, तो क्या करेंगे, ऑब्वियसली ब्रिज का रिक्वायरमेंट रहता है, तो उसका भी इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट का हुआ, मतलब बेसिकली वो इसी में आ गया कि एक पॉइंट से लेके ए पॉइंट से लेके बी पॉइंट तक जाना है, तो आपको जो भी काम लगते हैं वो करने पड़ेंगे। बीच में रिवर आता है, समुद्र आता है, वॉटेवर, आपको उसको यहाँ पे क्रैक करके आगे बढ़ना है। तो पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर से रिलेटेड हम लोग को डायरेक्टली ना इनडायरेक्टली फिलहाल तो खबरें देखने को यहाँ पे मिल रही है। तो इतनी बड़ी बात है दोस्तों RAILWAY से रिलेटेड हम लोग को फिलहाल तो चलते हुए देखने को यहाँ पे मिल रही है। एंड इसी के चलते जितने भी शेयर्स है वो हम लोग को पहले ही ज़्यादा फोकस में देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं। प्लस उसी के साथ साथ एक और खबर हम लोग को छड़ते हुए देखने को मिल रही है, कौन सी, merger and acquisition, right. Railway का MERGER होगा करके RAILTEL IRCTC में जुड़ जाएगा, RVNL की बात करें तो IRCON INTERNATIONAL में जुड़ जाएगा। बट अभी तक देखा गया तो ये खबर अभी इतनी ज़्यादा हम लोगों को ब्राइट देखने को यहाँ पे नहीं मिल रहा है, बट फिर भी इससे रिलेटेड भी एक दो पॉइंट हम लोग को बीच बीच में मतलब सामने आते हुए देखने को मिल जाते हैं। हालांकि अभी ये जो पूरा काम है वो दीपम, दीपम के ऊपर ही ट्रांसफर यहाँ पे कर दिया है, बट स्टिल बजट के वक्त आप लोगों ने क्या करना है, कोई हिंट मिलती है कि नहीं, इसके ऊपर भी अच्छा खासा फोकस बाजार का यहाँ पे रहने वाला है। सो दोस्तों ओवरऑल इन्हीं चीज़ों के चलते जो आप ये देख रहे हो ना पिछले छः महीने में ये RAILWAY STOCKS में जो ड्रामा देखने को मिले, छः छः महीने में साठ साठ परसेंट, जो कि एक एक डेढ़ डेढ़ दो दो साल बिल्कुल नहीं चल रहे थे, वो कुछ ही चंद दिनों में इतना तेज़ भाग गए। उसके पीछे का रीज़न ही यही है। मैं अगेन कहना चाहूँगा दोस्तों, ये उम्मीद के चलते, ये बहुत बड़ी उम्मीद बाजार में यहाँ पे क्रिएट हो चुकी है कि इस वक्त का जो रेल बजट रहेगा, मतलब आज तक हम लोगों ने देखा नहीं है इतना बड़ा ये रेल बजट हो सकता है। अगेन कहना चाहूँगा ये हाइप भी हो सकती है, बबल बर्स्ट भी हो सकता है। अगर बबल बर्स्ट होना मतलब क्या, स्टॉक वापस नीचे गिर जाएंगे, कोई बर्बाद बिर्बाद नहीं होगा। बट यस, जिस उम्मीद के चलते ये स्टॉक्स यहाँ पे भागे हैं वो वापस हम लोग को कूल ऑफ होते हुए देखने को यहाँ पे मिल जाएंगे। सो आप देख सकते हैं IRFC क्यों भागा है, क्योंकि ऑब्वियसली ये सारे RAILWAY की कंपनियां को अगर प्रोजेक्ट मिलता है तो उसको फाइनेंस करने वाली कंपनी कौन सी है, एक में वह मोनोपोली कंपनी IRFC है, तो इसलिए ये भागी हुई कंपनी है। देन अगर हम लोग बात करें RAILTEL इंटरनेट की बात करें तो इसमें क्यों छः महीने के हिसाब से हम लोग को तीस तीस परसेंट तेज़ी देखने को मिल रही है। अगर मैक्सिमम चार्ट पैटर्न देखोगे तो कोई भी ऐसा दम नहीं था, नीचे से हम लोग को ये तेज़ी क्यों देखने को मिली, इसके पीछे का भी रीज़न यही है। देन अगर हम लोग बात करें IRCON INTERNATIONAL इंफ्रास्ट्रक्चर से रिलेटेड काम करने वाली कंपनी, इंडिया में भी काम करती है, विदेश में भी काम करती है, छः महीने में ये भी देख सकते हैं पचास पचास परसेंट भागे ये स्टॉक।
राइट। तो इसके पीछे का रीज़न केवल एक ही रीज़न है दोस्तों कि उम्मीद की किरण, कि इनको एक बहुत बड़ा होप मिल चुका है कि बड़ा ऑर्डर, मतलब अगर चार पाँच हज़ार करोड़ का ऑर्डर मिल गया दोस्तों, बस काम तो हो गया। एक झटके में पैसा नहीं आएगा चार पाँच हज़ार करोड़, धीमे धीमे आएगा, सौ करोड़, दो सौ करोड़, पाँच सौ करोड़, सौ करोड़, दो सौ करोड़, एंड ऐसे करते करते कंपनी के हर वक्त के जो क्वार्टरली नंबर है वो सुधर जाते हैं। हालांकि मार्केट उस चीज़ का इंतजार नहीं करेगा, मार्केट पहले ही भाग जाता है, जो कि आप देख सकते हैं फिफ्टी परसेंट भाग गया। क्यों? पहले ही मान लिया कि ऐसा होने वाला है करके, एंड अगर नहीं हुआ तो बिकवाली हो सकती है। इसलिए तो बोला जाता है ना कि बाय ऑन रूमर्स, ये हो सकता है कि रूमर्स करके जब निर्मला सीतारमण जी ये सारी चीज़ें पड़ेगी तब देखना पड़ेगा हम लोग को कि कितना सच और कितना झूठ। एंड अगर सच हुआ तो अच्छी बात है, पहले ही तेज़ है, एंड अगर झूठ हुआ तो चलिए फटाफट प्रॉफिट बुकिंग। इसलिए बजट के पहले RAILWAY STOCKS में आपको भयंकर हलचल देखने को मिलने वाली है। आप विटनेस भी कर रहे हो, जो स्टॉक इतने सालों से चल भी नहीं रहे थे, खास करके अगर मैं बात करूँ IRCON, IRFC या फिर RVNL तो वैसे तो चला था, बट फिर भी ओवरऑल एग्रीगेटली अगर बात करें ये दो सौ, दो सौ परसेंट भागना, बट उसके पहले देख लेना बिल्कुल नहीं चल रही थी, क्यों सडनली भाग रहे? इसके पीछे का रीज़न केवल यही एक रीज़न है कि बजट, इस वक्त का बजट बहुत बड़ा हो सकता है धमाकेदार RAILWAY के लिए, तो इसलिए RVNL को भी आपने क्या करना चाहिए, रडार के ऊपर सेट करके रखना चाहिए। IRCTC को वैसे तो देखा गया तो कुछ इतना कुछ खास फ़ायदा तो नहीं होगा, क्योंकि ये एंड यूज़र है। एंड यूज़र मतलब ये सब कुछ जब रेडीमेड हो जाएगा, राइट, उसके बाद जब इनके रेलवेज भागना स्टार्ट करेंगे, सर्विसेज देना स्टार्ट करेंगे, तब जाके ये अच्छा परफॉर्मेंस कर सकता है। बट फिर भी देखा गया तो कोई ख़राब कंपनी नहीं, बहुत अच्छी कंपनी है। सो लॉजिकली अगर देखा गया तो इस वक्त का जो बजट रहेगा RAILWAY सेक्टर से रिलेटेड बहुत ही खतरनाक, मतलब खतरनाक मतलब शानदार यहाँ पे रह सकता है। एक उम्मीद की किरण, ज़बरदस्त बड़ी उम्मीद की किरण देखने को मिल रही है। इसके चलते ज़रूर आप यहाँ पे क्या कर सकते हो, RAILWAY STOCKS के ऊपर फोकस रख सकते हो। सो, आशा करता हूँ दोस्तों वीडियो हेल्पफुल लगा होगा, तो चाहो तो इसको लाइक एंड शेयर कर देना। एंड डीमैट अकाउंट अगर आपने अभी तक ओपन नहीं किया है तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में 25 वीडियो की लिस्ट आपको मेरे साइड से बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगी। सिर्फ आपको एक काम करना है, आपका नाम, कौन सा अकाउंट आपने लिंक के थ्रू ओपन किया, प्रॉपरली मुझे कमेंट सेक्शन बता देना, तो हफ्ते भर के अंदर अंदर ये सारे लेक्चर्स मेरे साइड से आप लोगों को बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कर दिए जाएंगे। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video, तब तक के लिए बाय बाय।